अलाम अलेकुम, वेलकम टू रोजमेरी किचन, आज हम आपकी लिए लेकर आए हैं चिकन मश्रूम बर्गर की रेसिपी, जिसके लिए हमें चाहिए चिकन ब्रेस्ट फिले, यह एजिली मार्केट में अवेलिबल है, लेंगे वन कप मश्रूम, मश्रूम भी यह बटन मश्रू हमने लिए है फोर तो फाइव गार्लिक क्लोफ, इसको हमने अच्छे से पीस लिया है, ग्रेट करने आपको जिस तरह अच्छा लगिए, अगर आपको फ्रेश गार्लिक नहीं पसंद तो आप गार्लिक पाउडर भी डाल सकते हैं, यह हमने लिया है वन मीडियम अनियन, इस मियोनीज, वह आपके अपनी मर्जी है, आपको जितनी मियोनीज पसंद है वह बर्गर में आपने जितनी स्प्रेट करना चाहें, आप कर सकते हैं, हमें चाहिए यह पे हाफ लेमन, वन कप प्लेन जो वाइट मैदा होता है, वह और चीज, मेरे पास इस वक चैलर चीज अव हाफ कप मिल्क, यह डाल दिया, इसमें हम स्क्वीज करेंगे हाफ लेमन, यह हम मेरेनेशन के लिए बना रहे हैं बटर मिल्क, यह बटर मिल्क क्यूंकि एजिली अवैलेबल नहीं होता है हर मार्केट में, तो घर में बनाने का असान तरीका इसका यह है, कि मिल्क में आप ल अब देखिए हमारे यहां पे मिल्क थोड़ा सा कर्डल अब हो गया अगर आपको नजर आ रहा हो तो तो उसके बाद आपने इसमें डालना है सॉल्ट, सॉल्ट आपके टेस्ट के मुताबिक, पैपर वन टीस्पून यह फुल जाएगा इसमें, सॉय सॉस जाएगी, वन टे आप गार्लिक पाउडर भी एड़ कर सकते हैं फ्रेश गार्लिक भी एड़ कर सकते हैं यह बेलको आपके विल्क अब आपके ऊपर है इसमें डाल देंगे चिकन फिले अदे गहना चोड़े लिए जोड़ देना है कि अच्छी तरह से मरिनेंट हो जाएगी तो हम उसके ब्लाक पेपर पाउडर इसमें हम थोड़ी सी जो है ये इतलियन हर्ब्स ये डालेंगे वन टी स्पून अब इस सारे मिक्शर को हम ड्राइ मिक्स कर लेंगे में मिक्स करना है यहां पे यह रिख सकते हैं ≤ हां पे तो हम ऑने ही एकतरों वेफिर पेपर को पारए मेर्क था-पोच्छाária यहां पे 해 सब्सक्रासक बिलिया हुए न के हम अच्छे से इसको कोट करेंगे, दोनों साइड इसकी अच्छे से हम कोटिंग करेंगे, ठीक है, अच्छे से हमने कोटिंग करनी, यह बहुत अच्छे से हम इसी बैटर के अंदर डिप करेंगे, इसमें कोई एक्स्ट्रा एग कोई पानी कुछ भी नहीं जाएगा, इसी के बेटर में यह डिप होगी दुबारे से इसके ओपर यही कोटिंग लगी और हम इसको फ्राइब करेंगे अब हम इसको डारते हैं यह देखिए इसको हम फ्राइब करेंगे इसी तरह हम सारा यह प्राइब करेंगे इसी तरह हम सारा यह प्राइब करेंगे सब जितने फिले जितने बर्गर आपने बनाने जितने फिलेट्स आपको चाहिए खुलिया को पर वाम और Isky यहां पर यहां तो फ्राय हो गए है इसरो आपने सारे अपर आपने सारे इना भीख़रें किता प्यार आप्र हे आप इसके से तरीके से प्रिश्या यहां अच्छा जो इंग्रीदिंस हमें सॉस बनाने के लिए चाहिए उसमें है एक मीडियम प्यास उसको ऐसे पतला स्लाइस करने ना है ठीक है वन कप स्लाइस बटन मश्रूम से इनको भी थिनली अगर आपको होल उसमें विले तो थिनली इनको स्लाइस करने ठीक है सॉल्ट आपके टेस्ट के मताबिक ब्लेक पेपर वन टी स्पून डेरी क्रीम इसमें जाएगी कोई सी भी डेरी क्रीम हो ठीक है टेटरा पैक की और इसमें जाएगा टू टेबल स्पून बटर तो चले अब स्टार्ट करते हैं सॉस बनाने की रेसिप यहां पे हमने दिया है इसको हमने डाल दिया है पैन में जब यह मैल्ट हो जाएगा अच्छे से तो हम इसमें डालेंगे मश्रूम और प्यास और इनको सौते करेंगे चलें यह हम एप यह देख रिखनें आप इसका कलर हलका सा यह थोड़ा सा और हो जाए बिल्कुल ज़रा थोड़ा सा तो हम इस इसको भी हम अच्छे से साथे करेंगे अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च और नमक नमक आपके टेस्ट के मताबिक और काली मिर्च वन टीस्पूं अच्छे से मिक्स करेंगे अब साथ ही हम इसमें आड़ करेंगे क्रीम उसमान हentry एक कप कूरी क्रीम चले गहीं जैसे ही साॉस का अजीयो जीन हो जांगी हम चूला बन कर देंगे अब इसका color լ्रहिता got norm, more brown, like the soup प्र अब अब सैंसे पहले हम इसमें लागाएंगे मिअनीज आपकी मर्जी है बर्गर चीज पसंद है बर्गर चीज लें चेडर मेरे पास अवैलेबल था मैंने बो लिया आपकी मेरे बर्गर चीज लें लेंगे अवैलेबल अवैस कि उपर आगे द्माशु जोसोस्या नश्माशिछ लेंगे लुदा लीजा नश्माशु सॉस्या 6 और बस इसके ओपर हम रखेंगे यह बंज रेड़ी है यह हमारे चिकन और मश्रूम बर्गर बिल्कुल तयार है इसके साथ आप केचप सर्फ कर सकते हैं और इस तरह भी खाएं तो यह इतने सौसी है कि केचप की जरूवत भी नहीं पड़ेगी तो यह रेसिपी हमारी जरूर ट्राइ कीजेगा और हमें जरूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी